Docker के अंदर अभी तक हम लोगों ने कंटेनर्स पढ़े हैं, इमेजेस पढ़े हैं, तो यहाँ पर एक Networks भी होते हैं Docker के अंदर। तो Docker के अंदर जो नेटवर्क होता है ना, वो हमारे पास तीन तरह के होते हैं Networks. Docker नेटवर्क असल में यूज होता है फॉर द कनेक्टिविटी। देखिए अभी तक हम लोगों ने, मैंने एक बार बार ये चीज बताई थी कि हमारे Docker के अंदर एक कंटेनर दूसरे कंटेनर से आइसोलेटेड होता है, यानी कि उस, उसको पता ही नहीं होता कि एक मशीन के ऊपर बैठा हुआ है, चाहे वो एक एनजिनएक्स चल रहा है, दस एनजिनएक्स चल रहे हैं जैसे हमारे पास चल रहे हैं, लेकिन अगर आपने इनको कम्युनिकेट करवाना है इस कंटेनर को इस कंटेनर के साथ, तो उसके लिए नेटवर्क यूज होता है। हम जब तक इन दोनों कंटेनर का नेटवर्क सेम नहीं करेंगे, ये दोनों कम्युनिकेट नहीं करेंगे। तो network is the most important thing in a Docker, कि जब भी आपको, क्योंकि अगर आपने सपोज दैट कि ये आपका है माई सीक्वल का, आ, क्या नाम है, एनजिनएक्स का कंटेनर, और आपने डेटाबेस माई सीक्वल से कम्युनिकेट करवाना है इसको, तो इनको आपस में कम्युनिकेट करवाएंगे तो ही वो आपस में कनेक्शन बनाएंगे, अदरवाइज वो नहीं बनाएंगे। तो ये चीज है। uh, मैं ज्यादा थ्योरेटिकल नहीं जा रहा। तीन तरह के नेटवर्क होते हैं, एक को ब्रिज कहते हैं, होस्ट कहते हैं और ओवरले कहते हैं। ब्रिज नेटवर्क डिफॉल्ट नेटवर्क होता है। Docker का जो डिफॉल्ट नेटवर्क होता है वो ब्रिज होता है। कभी भी जितने भी अभी तक हमने कंटेनर बनाए हैं ना, जिनको कभी भी हम लोगों ने अभी तक, यानी कि ये जो कंटेनर चल रहा है, ये जो कंटेनर चल रहा है या आने वाले मजीद कंटेनर हैं, जितने भी कंटेनर्स हैं वो सब कंटेनर जो हैं वो आ, क्या नाम है, बिल्ट इन ब्रिज नेटवर्क के साथ कनेक्ट होते हैं, Docker के ब्रिज नेटवर्क के साथ कनेक्ट होते हैं। जो कभी भी हम किसी भी कंटेनर को क्रिएट करते हुए कोई अगर नेटवर्क नहीं बताते तो वो बाय डिफॉल्ट ब्रिज नेटवर्क से कनेक्ट हो जाता है। वो भी आपको दिखाता भी हूँ, प्रैक्टिकली भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो bridge network are usually used when your application run in a stand alone containers, यानी कि आपने आइसोलेटेड वे में रखनी है तो आप ब्रिज के साथ रखते हैं, तो ब्रिज एक डिफॉल्ट नेटवर्क है। होस्ट क्या होता है? होस्ट बहुत कम यूज करते हैं वैसे हम। For the stand alone containers remove network isolation between the containers and the Docker host, यानी कि Docker के होस्ट के, यानी कि मैं इस तरह से कह सकता हूँ इस डायग्राम में कि अगर मैं इस, ये होस्ट है, इसके और कंटेनर्स के दरमियान में कोई नेटवर्क क्रिएट करना चाह रहा हूं यहां पर, तो फिर मैं होस्ट यूज करूंगा। And use the host network directly. Host is the only available for the swarm. ये स्वार्म के लिए यूज होता है, इसलिए मैंने इसको कभी यूज भी नहीं किया ऑनेस्टली, बहुत कम यूज करते हैं इसको, क्योंकि मैंने बताया ना Docker स्वार्म को रिप्लेस कर दिया है kubernetes ने, इसलिए Docker स्वार्म ना कंपनीज यूज कर रही हैं, ना कोई पढ़ रहा है, ना कोई पढ़ा रहा है। लेकिन मैं आप लोगों को थोड़ा सा उसका जरूर ओवरव्यू दूंगा। ओवरले नेटवर्क ये इंपॉर्टेंट है, ये भी स्वार्म के अंदर यूज होता है वैसे, आ, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Overlay network connect multiple Docker daemon together and enable swarm service to communicate with each other. You can also use the overlay network to facilitate communication between a swarm service and standalone containers. तो हम इसको यूज करते हैं, लेकिन चलो चूरी शूरी बंद करते हैं, आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूँ। ये सारा आप लोग खुद पढ़ लेना। इसे पब्लिक होते हैं, प्राइवेट Networks होते हैं, हम कैसे क्रिएट करते हैं, लेकिन मैं आपको क्रिएट करके दिखाता हूँ और फिर कम्युनिकेट भी करा देते हैं।
जल्दी से। अच्छा, होते कहाँ है Docker Networks? होते कहाँ है Docker Networks की कमांड होती है, Docker नेटवर्क एलएस की कमांड होती है, ये आपको बताएगा कि कितने कंटेनर्स पड़े हुए हैं, सॉरी Networks पड़े हुए हैं। तो ये अच्छा, इन Networks में से असल में मैंने बताया ना कि ये मेरी मशीन, क्योंकि मैं पहले भी सेशन पढ़ाता हूँ अपने लैपटॉप के ऊपर, तो यहाँ पर ये मेरे मिनी क्यूब का ये वाला, ये वाला, ये मैंने खुद बनाए हुए हैं, ठीक है। इनको इग्नोर करना, असल में सिर्फ यही होते हैं। जब आप कभी भी अपने लैपटॉप में करोगे ना अभी, तो अब सिर्फ आपको एक ब्रिज नजर आएगा, एक होस्ट नजर आएगा और एक मेरा नन नजर आएगा, तीन नजर आएंगे, ठीक है। तो ये चीज है। बाय डिफॉल्ट ब्रिज होता है, bridge is the default one, उसका ड्राइवर होता है। अब हम क्या करते हैं, अगर मुझे अपना नेटवर्क क्रिएट करना है और दो कंटेनर्स को कम्युनिकेट करवाना है, तो उसके लिए हमारे पास तरीका ये होता है कि हम Docker का अपना एक नेटवर्क क्रिएट करते हैं। लाइक कैसे, मैं यहाँ पर करता हूँ Docker नेटवर्क क्रिएट, लिख देता हूँ ऐप वन का एक नेटवर्क बना रहा हूँ, ठीक है। क्रिएट करो ऐप वन का एक नेटवर्क, लेकिन यहाँ पर हम अपनी मर्जी का जो भी नेटवर्क क्रिएट करना चाहिए, नाम है नेटवर्क का, आप अपनी एप्लीकेशन के अकॉर्डिंगली दे सकते हो। मैंने ये क्रिएट कर दिया। मैं Docker नेटवर्क करूंगा, नेटवर्क एलएस, तो आपके पास यहाँ पर एक आ रहा है ऐप वन का, और ऐप वन का भी जो बाय डिफॉल्ट ड्राइवर है वो ब्रिज है, ठीक है। तो हम ये एक क्रिएट कर, लेकिन हमने नेटवर्क तो क्रिएट कर लिया, अब बात आती है कि कैसे हम कम्युनिकेट करवाएंगे। लेकिन इससे पहले कि कम्युनिकेट करवाऊं, मैं आपको इसको इसकी डिटेल्स दिखाना चाहता हूँ। तो डिटेल्स देखने की क्या कमांड होगी मुझे, आप लोगों को क्या लगता है मैं क्या कमांड यूज करूंगा तो मैं इस, इस नेटवर्क की डिटेल्स देख सकता हूँ? क्या कमांड होगी? मुझे नेटवर्क की डिटेल्स देखनी है कि भाई मेरा नेटवर्क के अंदर क्या क्या कुछ है, कैसी इंफॉर्मेशन है सारी। मैंने अभी कमांड बताई है यार, हाँ सही है, इंस्पेक्ट, Docker नेटवर्क इंस्पेक्ट कर लेते हैं, Docker नेटवर्क इंस्पेक्ट, और आगे उस नेटवर्क का नाम ऐप वन। तो ये मुझे पूरी इंफॉर्मेशन दे देगा कि भाई ये नेटवर्क का नाम क्या है, इसकी आईडी क्या है, कब क्रिएट हुई, इसका ड्राइवर कौन सा है, इसका सबनेट कौन सा है, जितने भी इसके अंदर हम लोग अपने कंटेनर क्रिएट करेंगे वो सारे जो है वो इस सबनेट के अंदर आएंगे, इसका गेटवे क्या है। और अभी कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पर नहीं आ रही, लेकिन अभी आपको आगे जाकर दिखाऊंगा कि ये ये भी दिखाएगा कि इसके अंदर, इस नेटवर्क के अंदर कितने कंटेनर चल रहे हैं, यानी कि ये बताएगा कि मेरे इस नेटवर्क के अंदर इतने कंटेनर्स हैं। तो चलें एक काम करते हैं, हम एक नेटवर्क जो मैंने बनाया इस नेटवर्क से मैं कंटेनर क्रिएट करता हूँ। Docker, वही Docker रन की कमांड यूज करता हूँ, रन एनजिनएक्स वाली, और यहाँ पर चलाता हूँ वन को चला देता हूँ, ये नहीं चल रहा ना, लेकिन कमांड यही रहेगी। अच्छा रन हमें हमें बैश में नहीं करना, हमें डी में करना है, ठीक है, हमें डिटैच करना है।
लेकिन यहाँ पर हम एक नेटवर्क डिफाइन करेंगे, हम बताएंगे, और वो कमांड है नेटवर्क। पहले नेटवर्क देंगे और आगे दे देंगे ऐप वन, कि भाई तुम कंटेनर क्रिएट करो, उसी तरह क्रिएट करो जैसे पहले कर रहे थे, उसको पोर्ट भी उसके हिसाब से दो, लेकिन तुमने जो क्रिएट करना है अब तुमने ब्रिज में नहीं करना, अब तुमने ऐप वन में करना है क्रिएट। तो जब मैं ये करूंगा, Docker पीएस करूंगा, कंटेनर मेरा पूरी तरह चल रहा है। अब मेरे पास दो चीजें हैं कि मैं किस तरह से देख सकता हूँ। मैं दोबारा इंस्पेक्ट करता हूँ, जो मैंने इंस्पेक्ट किया था मैंने अभी नेटवर्क को, ये वाला, मैं इसको दोबारा करता हूँ। अब यहाँ देखिए इन्फॉर्मेशन ऐड हो गई है, और इन्फॉर्मेशन क्या ऐड हुई है कि कंटेनर कौन सा है इसके अंदर, उसने कहा वेब जीरो वन मेरे नेटवर्क के अंदर चल रहा है, उसे बताया। और इसका अब आईपी एड्रेस ये है, इस नेटवर्क का है, वो वन सेवेंटी टू फोर वो वाला नहीं था, सेवेंटी टू समथिंग या फोर जो भी था, तो ये बताया। अच्छा, एक और कंटेनर क्रिएट करते हैं जो कि इसी नेटवर्क में करते हैं। मेरे पास टू चल रहा है मेरे ख्याल से, हाँ टू नहीं चल रहा, थ्री चल रहा है ऊपर। ये देखें ना, अगर मैं Docker पीएस दिखाऊं तो वन और टू थ्री चल रहा है, तो टू चला लेते हैं, और पोर्ट भी करते हैं एटी एटी वन, नेटवर्क भी यही रखते हैं और फिर एंटर करते हैं। ये भी चल गया। मैं जाके दोबारा इंस्पेक्ट करता हूँ और अब ये देखें यहाँ पर दो आ गए, वो कह रहा है एक जीरो टू चल रहा है, एक जीरो वन चल रहा है मेरे पास कंटेनर। अच्छा, दो तरह से हम देख सकते हैं कि या तो नेटवर्क को इंस्पेक्ट करके देख लें कि मेरे पास कंटेनर कितने चल रहे हैं, और अगर मैंने कंटेनर से देखना है कि मैं किस नेटवर्क का पार्ट हूं, तो मैं ये करूंगा DockerContainer इंस्पेक्ट और आगे कंटेनर का नाम वेब जीरो टू एंटर करूंगा, और यहां पर देखें आपका नेटवर्क आ रहा होगा, कहां पर है, कहां पर है, यहीं पर होना चाहिए नीचे ही। आईपी एड्रेस तो वही आ रहा है वो नाइनटीन वाले सबनेट का, लेकिन मैं आपको यहाँ पर नेटवर्क भी दिखा देता हूँ। होगा
उस्मान भाई, आपने जो ग्रैप वाला बताया था वो हम यहाँ यूज नहीं कर सकते क्योंकि स्पेसिफिकली हम लोग Docker में हैं।
कर सक हाँ हाँ कर सकते हैं, लेकिन ना बताऊँ क्या, वो आ, मुझे ये नहीं पता ना कि वो किस वैल्यू के अगेंस्ट हमें, यानी कि मुझे की नहीं पता, मुझे वैल्यू पता है, मुझे की चाहिए, की से ही हम सर्च करते हैं। ये देखिए ये है, ये आ रहा है नेटवर्क्स।
उस्मान भाई ऊपर आ रहा है एफ वन।
ये देखिए वो कह रहा है कि ये पूरा, ये अच्छा इसने ये पूरा बताया है कि ये सारा कुछ इसी नेटवर्क का है, तो ये है ऐप वन। तो जगह ऐप वन, वहां पर पहले ब्रिज लिखा हुआ था। अगर मैं जो पहले चल रहा है ना उसका दिखाता हूँ, एक मिनट Docker पीएस करता हूँ, जो थ्री है ना वो पहले का चल रहा है ना, उसको मैंने नहीं किया, तो मैं यहाँ पे करता हूँ DockerContainer inspect web zero three, जो कि इसका पार्ट नहीं है, जो कि ऐप वन का पार्ट नहीं। तो यहाँ पर देखें क्या लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है ब्रिज, वो बता रहा है कि मैं ब्रिज का पार्ट हूँ। एक कंटेनर मल्टीपल नेटवर्क का पार्ट हो सकता है, ये भी याद रखना, एक कंटेनर मल्टीपल का पार्ट हो सकता है। अगर मैं यहाँ पर एक डायग्राम बनाऊं कि सपोज that कि मैं चाहता हूं कि मेरे पास ना एक अदद, एक कंटेनर ये है, एक कंटेनर ये है, एक ये है और एक ये है। सपोज that कि कोई, अच्छा ये पेज खत्म हो गया, नजर नहीं आ रहा लेकिन पेज खत्म हो गया। चलो इसको भी एक नेटवर्क यहाँ पर बना लेते हैं, यार छोटे बना लेते हैं।
अगर मेरे पास ये सिचुएशन है कि मुझे कुछ ऐसा यूज केस है जिसमें मुझे अपने कुछ कंटेनर्स जो हैं वो ये मुझे जो है ये दो जो हैं ये, या ये कह सकता हूँ कि ये मेरा एक अलहदा नेटवर्क का है पार्ट है, ये एन वन का पार्ट है, ये एन टू का पार्ट है नेटवर्क का, ये एन थ्री का पार्ट है, अलहदा कोई नेटवर्क हम सपोज दैट बनाए हुए हैं पर्पज, ये अलहदा कंटेनर्स हैं, यार लिखा नहीं जाता, इससे बड़ा मुश्किल होता है लिखना। और मैं लेकिन ये चाहता हूँ कि मेरे ये जो दो कंटेनर्स हैं ना, ये अपने अपने के अलावा एक सिंगल के पार्ट भी हों, तो हम इनको अपने भी बना सकते हैं और दो का पार्ट, यानी कि मैं कहता हूँ एक मेरा है एन फाइव नेटवर्क फाइव जो कि इन दो का कंबाइन कर रहा है, लेकिन ये वाला कंटेनर जो है ना वो उसके साथ साथ इसका पार्ट भी हो, किसी ऐसा कोई यूज के साथ है, तो मैं इसको इस तरह कर सकता हूँ, एक कंटेनर मल्टीपल नेटवर्क का पार्ट बना सकता हूँ, लेकिन एन थ्री एन सिक्स का पार्ट नहीं है, लेकिन एन टू जो है वो एन सिक्स का पार्ट भी है, एन टू का एन फाइव का पार्ट भी है, और एन वन एन सिक्स का है, इसी तरह एन थ्री जो है वो एन फाइव का है। तो हम इस तरह से नेटवर्क को कर सकते हैं। ये आप लोग बेशक असाइनमेंट में आप लोग को दे दूंगा जिसमें आप लोग मल्टीपल कर लेना, लेकिन अभी मैं इनको आपस में कम्युनिकेट करा के आपको दिखाऊंगा कि असल में आप लोग को पता कैसे चलेगा कि यार ये आइसोलेटेड थे। मैंने आज तक आखिरी चीज, आज की जो सेशन की आखिरी चीज है कि मैं अभी तक आप लोग को ये नहीं, मैंने एक बात बार बार की है कि कंटेनर जो होते हैं वो आइसोलेटेड होते हैं, ठीक है, आइसोलेटेड होते हैं। आइसोलेटेड का मतलब है कि वो एक दूसरे से कम्युनिकेट नहीं कर सकते, वो ब्रिज नेटवर्क का पार्ट होते हैं, बाय डिफॉल्ट वो कम्युनिकेट नहीं कर सकते, और जब वो एक नेटवर्क का पार्ट होते हैं तो वो कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो ये कैसे पता चलेगा? ये पता चलेगा यूजिंग द पिंग कमांड, कि जब मैं एक कंटेनर मेरा ये बना हुआ है वेब जीरो थ्री, ये किसी और नेटवर्क का पार्ट है, ये किसी और नेटवर्क का पार्ट है, मैं एक और कंटेनर क्रिएट करता हूँ और वो करता हूँ फोर, और इसको भी किसी नेटवर्क का पार्ट नहीं बनाऊंगा मैं, इसको मैं एट थ्री कर एट फोर करता हूँ, और इसको मैं किसी नेटवर्क का पार्ट नहीं बनाता। मैं यहाँ पर किया Docker पीएस किया, मेरे सारे चल रहे हैं। अब वन नहीं सॉरी थ्री एंड फोर ये ब्रिज नेटवर्क का पार्ट है और ये दोनों एक नेटवर्क का पार्ट है। लेकिन एक बात याद रखना, थ्री और फोर भी कम्युनिकेट नहीं कर सकते चाहे वो ब्रिज का पार्ट है। कैसे पता चलेगा यार? ये देखो Docker नेटवर्क इंस्पेक्ट और ब्रिज, तो यहां पर देखो ये क्या कह रहा है, ब्रिज के अंदर कौन कौन से कंटेनर, जीरो फोर और जीरो थ्री है। मैंने यही कहा है ना कि दो थे, लेकिन ये दोनों भी कम्युनिकेट नहीं कर सकते क्योंकि ब्रिज के थ्रू कम्युनिकेट नहीं करते। आप जब सेपरेट नेटवर्क बनाते हो उसमें कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो मैं करता ये हूँ, Docker पीएस बनाता हूँ और आप लोगों को एक चीज दिखाता हूँ। एक पिंग की कमांड है, यार ये पिंग की कमांड थोड़ा सा मसला करेगी, इसको बस अभी के लिए हजम कर लेना आप लोग। असल में होता क्या है कि पिंग भी ना एक यूटिलिटी है जो कि बाय डिफॉल्ट इन कंटेनर्स के अंदर इंस्टॉल नहीं हुई होती।
ठीक है, समझ आई कि जिस तरह मैंने बताया ना यम इंस्टॉल नहीं था या सॉरी ऐप वो क्या नाम है विम इंस्टॉल नहीं था या नैनो इंस्टॉल नहीं था, उसी तरह कुछ यूटिलिटीज भी डिफॉल्ट बाय डिफॉल्ट इंस्टॉल नहीं हुई होती, एनजिनएक्स के अंदर भी इंस्टॉल नहीं हुई होती। ठीक है, तो लेकिन अगर मुझे आ, उसको चलाना है और क्या नाम है, तो मैं एक काम कर सकता हूँ कि मैं ना इन कंटेनर्स के अंदर वन बाय वन जाता हूँ और इनके अंदर जाके पिंग की यूटिलिटी इंस्टॉल कर देता हूँ। ठीक है, क्योंकि मुझे पता है कि वो एरर आना है। अगर मैं चले आपको कमांड भी चला के दिखा देता हूँ। अगर मुझे पिंग करना है, पिंग की कमांड होती है DockerContainer. मैं थोड़ा सा इसलिए <laughs> रुका हूँ कि कंफ्यूज ना होना। I have a one way कि जिसमें मैं बाहर से बैठ के अपने कंटेनर्स के अंदर भी कोई कमांड एग्जीक्यूट कर सकता हूँ। Docker बड़ी चीज है यार, Docker में बहुत सी चीजें हैं कि मेरे पास एक ऐसा तरीका भी है कि मैं बाहर यानी कि इधर बैठ के किसी कंटेनर के अंदर कोई कमांड चला सकता हूँ। तो मैं यही करने लगा हूँ कि मैं एक कंटेनर से दूसरे कंटेनर के अंदर वो कमांड एग्जीक्यूट करूंगा। देखिए मुझे पता है वो एरर देगी, वो कमांड है ये कि DockerContainer EXE, मैं अंदर नहीं जाऊंगा, मैं एग्जीक्यूट लिख जरूर हूं लेकिन अंदर नहीं जाऊंगा ये। और पहली बात है कि मैं पहले लिखूंगा जिस कंटेनर से मैंने पिंग करना है, तो मैं यहां लिखूंगा <clears throat> EXE इंटरेक्टिवली कम्युनिकेट करो वेब जीरो थ्री और पिंग करो वेब जीरो टू को। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, एक चीज आप लोग को डीएनएस का पता, किसको पता डीएनएस क्या होता है? डीएनएस क्या होता है? डीएनएस का पता क्या होता है? मैं पूछ रहा हूँ। हाँ पता है, डोमेन नेम सर्वर जो भी। बात ये होती है कि डीएनएस होता है या एंड पॉइंट में कह सकता हूँ कि किसी से अगर मुझे कम्युनिकेट करना है ना, किसी एक मशीन है दूसरी मशीन से कम्युनिकेट करना है, तो या तो वो आईपी एड्रेस से कम्युनिकेट करेगा या उसके डीएनएस से कम्युनिकेट करेगा, यानी कि हिट करेगा ना उसको कम्युनिकेट करने के लिए। एक बात कर ले कोई नाम तो होना चाहिए ना। एक बात याद रखना, कंटेनर के दो डीएनएस होते हैं, कंटेनर के हमेशा दो डीएनएस होते हैं। कंटेनर का जो नाम होता है वो उसका डीएनएस होता है और कंटेनर का जो आईडी होता है वो उसका डीएनएस होता है। यानी कि या तो मैंने एक कंटेनर को दूसरे कंटेनर से कम्युनिकेट कराना, या मैं नाम के थ्रू करा लूं या मैं इनकी आईडी के थ्रू करा लूं, ये कम्युनिकेट कर लेंगे अगर परमिशन है या अगर नेटवर्क है तो कम्युनिकेट, यानी कि बुला सकते हैं, वो आगे से आंसर दे या ना दे वो उसकी मर्जी। तो ठीक है, ये करना, ये कमांड है DockerContainer EXE कि भाई इंटरेक्टिवली वेब जीरो थ्री में ये इंटरेक्टिवली चलाओ कि भाई पिंग करो वेब जीरो टू को। लेकिन जब मैं ये चलाऊंगा तो ये एरर देगा क्योंकि पिंग बाय डिफॉल्ट इसमें उसको मिला ही नहीं कुछ भी, क्योंकि इंस्टॉल ही नहीं है। तो हम क्या करते हैं, हम जाके ना पहले एक दफा मैं जल्दी से इन सब में इंस्टॉल कर लेता हूँ। ठीक है, समझ आ जाएगी ना आप लोगों को। मैं इंटरेक्टिवली वन बाय वन इनके अंदर जाता हूँ।
DockerContainer E X I T web zero three और बैश। ये कमांड तो पता है ना, मैंने बता दी थी आप लोगों को। मैं यहाँ पर जाता हूँ ऐप्ट टू गेट अपडेट करता हूँ। भाई किसी को कंफ्यूजन हो मुझे प्लीज रिक्वेस्ट है आप लोगों से, हेजिटेट नहीं करना या कंफ्यूज नहीं होना, मुझसे पूछो कि मैं क्या कर रहा हूँ। इतनी एनर्जी लगा के भी ना कंफ्यूजन नहीं रखनी मैंने कोई। ऐप अब मैं देखिए मैंने पहले अपडेट कर लिया, मैं क्या कर रहा हूँ apt to get update sorry install, ये की है, इसका नाम है आ, एक यूटिल्स है टी I L S ping, ये पिंग की एक यूटिलिटी है, ये हम इंस्टॉल कर लेंगे अगर मैंने स्पेलिंग सही लिखे हुए तो। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ ताकि मैंने आगे भी करनी है। एक मिनट, ये एक यूटिलिटी आप लोग को कमांड सारी मिल जाएंगी इंशाल्लाह। ठीक है, अब ये यूटिलिटी इंस्टॉल, ये इसमें इंस्टॉल हो गई। अब मैं क्या करता हूँ, दूसरे में जाता हूँ। अच्छा एक में कर ली ना तो दूसरे में भी जरूरत नहीं है। देखो मैंने करना क्या है, मैं आपको एक चीज बताता हूँ। मैंने इधर से किसी और को पिंग करना है, तो इसमें जब यूटिलिटी इंस्टॉल हो गई तो वो दूसरे में तो इंस्टॉल करेंगे, उसको तो सिर्फ हमने बुलाना है ना, हमने तो सिर्फ बुलाना है, तो मुझे इधर जरूरत थी, मैंने इधर कर ली। मैं इनमें से एक और मैं कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को भी दिखा दूं। तो दो में कर लेते हैं, बाकियों में नहीं करते। तो मैं जाता हूँ जीरो वन में चला जाता हूँ और यहाँ पर भी लिखता हूँ ऐप्ट अपडेट और इसके बाद एक वो कमांड कर देता हूँ। यार आप लोग आंसर नहीं देते ना जब तो मुझे ज्यादा कंफ्यूजन होती है। मुझे जल्दी से आंसर तो यहाँ तक समझ आ रही है, थम्स अप करो।
यस सर, यहाँ तक ठीक।
बाकी भी यार मैंने ये भी इंस्टॉल कर, सही है, thank you यार, करते रहा करो। नेटवर्क में यार बड़े वीक होते हैं, यानी कि डेवलपर्स का बड़ा मसला होता है, लेकिन अच्छी बात है समझ आ रही है। मैंने यहाँ पर देखें दो चीजें इंस्टॉल कर दी। मैं Docker पीएस करता हूँ, मेरे पास ये इंस्टॉल्ड हो गए। एक मैंने जीरो थ्री में किया, एक जीरो वन में किया, बाकियों में नहीं किया क्योंकि मैं इन दोनों से कम्युनिकेट करवा लूंगा। अब मैं वो पिंग वाली कमांड दोबारा एग्जीक्यूट करता हूँ, कहाँ गई, नहीं नीचे रह गई, बस लिख लेता हूँ ये। अब मैं जीरो थ्री से जीरो टू को जिसमें इंस्टॉल नहीं, इसको जब मैं पिंग करने की कोशिश करूंगा तो ये, अच्छा ping unknown host, ping command, ठीक है एक मिनट, मैं जीरो फोर को करता हूँ। मुझे लगता है मुझे बाकी में भी करनी पड़नी, वैसे बाकी में जरूरत नहीं थी इसकी।
Docker container exe it web zero three ping. अच्छा मैं ना दूसरों में भी इंस्टॉल कर प्रायोरिटी नहीं नहीं, ये चलना चाहिए यार। Give me one minute. मैं ना ज़ीरो फोर और अच्छा चले ज़ीरो वन में की भी ना ज़ीरो वन और टू आपस में कम्युनिकेट कर सकते हो दोनों का नेटवर्क सेम है तो इनको करवाता हूँ। इनके तो सबके नेटवर्क डिफरेंट थे ना, इन दोनों के सेम है। तो मैं करता हूँ ज़ीरो वन में मैंने इंस्टॉल की तो यहाँ ज़ीरो वन करता हूँ ज़ीरो वन से ज़ीरो टू को करता हूँ। हाँ ये पिंग हो रहा है। वो नेटवर्क की वजह से शायद मेरे साथ मसला कर रहा था। ये देखें पिंग हो रहा है। ज़ीरो वन और ज़ीरो टू एक नेटवर्क का पार्ट है। ज़ीरो वन से भी ज़ीरो टू पे कम आप कर सकते हो, ज़ीरो टू से ज़ीरो वन भी कर सकते हो, लेकिन ज़ीरो टू से इसलिए नहीं मैं कर सकता क्योंकि मेरे पास वहां पर पिंग की यूटिलिटी इंस्टॉल नहीं है ना। मैंने ज़ीरो टू में तो नहीं की, मैंने ज़ीरो वन में की थी। तो हमें एक तरफ से भी कर लो तो मेरा ख्याल है चल जाएगा। अब मैं क्या करता हूँ, मैंने देखा है मैंने वन से भी किया, मैं वन से थ्री को करता हूँ तो वो नहीं करेगा, वन से फोर को करता हूँ वो नहीं करेगा, लेकिन वो टू से जरूर करेगा क्योंकि उधर वो एक नेटवर्क पे है। तो ये समझ आई कि बात ये कि जब नेटवर्क सेम होंगे, चले एक और काम करते हैं, अगर मैं एग्जिस्टिंग कंटेनर का नेटवर्क चेंज करना चाहता हूँ कि भाई मुझे ना ऐसा करो कि जो मेरा एग्जिस्टिंग नेटवर्क है ना उसका कंटेनर चेंज कर, नेट नेटवर्क कंटेनर का नेटवर्क चेंज कर दो, तो वो भी मैं कर सकता हूँ। यानी कि मैं लिखता हूँ Docker, अभी अच्छा जीरो थ्री ब्रिज है, ये ऐप वन है, ये भी ऐप वन है और ये भी ब्रिज है, तो इन सबके नेटवर्क डिफरेंट है, तो मैं जीरो थ्री का नेटवर्क भी जो है ना ऐप वन कर देता हूँ। Docker नेटवर्क, अच्छा इसकी अगर कमांड चाहिए तो आप हेल्प लिखेंगे तो आपको सारी कमांड मिल जाएंगी, connect, create, disconnect, inspect, LS और समथिंग। तो मैं क्या करता हूँ, मैं कनेक्ट कर देता हूँ, मैं लिखूंगा Docker नेटवर्क कनेक्ट और इसके आगे क्या आएगा, एक मिनट, अब आएगा एक मिनट, इसके बाद आएगा नेटवर्क कंटेनर, कि कंटेनर लिखो, पहले नेटवर्क लिखो और फिर कंटेनर लिखो, ठीक है। तो मैं ये कमांड दोबारा लगाता हूँ, लेकिन पहले पीएस करता हूँ। उसने कहा कि पहले आप दो नेटवर्क बताओ कि कौन सा नेटवर्क, तो मैंने कहा ऐप जीरो वन, किस कंटेनर के लिए जीरो थ्री। लेकिन इस कमांड को चलाने से पहले एक दफा आपको दोबारा दिखा देता हूँ कि इसका नेटवर्क जो है Docker container network inspect करके इसका जो नेटवर्क है वो इस टाइम ब्रिज है, ये देखें ब्रिज है। लेकिन जब मैं ये कमांड रन करूंगा तो इसका नेटवर्क चेंज हो जाएगा ऐप वन, एंटर। अब मैं दोबारा इंस्पेक्ट करूंगा तो ये देखें यहां पर आ गया ऐप वन, और ब्रिज भी है, उसको डिटैच नहीं किया ना, वो दोनों का पार्ट बन गया, ठीक है। अगर मैंने इसको डिटैच करना है तो वो भी कर सकता हूँ, यानी कि मैं लिखूंगा कनेक्ट की जगह लिखूंगा डिस्कनेक्ट, डिस्कनेक्ट ब्रिज ज़ीरो थ्री। अब मैं इंस्पेक्ट करूँगा तो देखिए ब्रिज चला गया, अब सिर्फ़ ऐप वन रह गया। समझ आई? तो अब अब मेरे क्या है, मैं सिचुएशन बताता हूँ, Docker पीएस करता हूँ तो मेरा ये तीनों एक नेटवर्क का पार्ट है और ये एक अलग नेटवर्क का पार्ट है। लेकिन जब ज़ीरो थ्री नहीं चल रहा था मैं वो भी चलेगा। देखिए मैं पिंग की वो निकालता हूँ दोबारा, पिंग ये था ना, ज़ीरो वन ज़ीरो थ्री को पिंग कर देगा, कर रहा है, और ज़ीरो थ्री भी ज़ीरो वन को कर सकता है क्योंकि दोनों में वो इंस्टॉल है ना, पिंग इंस्टॉल है। ज़ीरो थ्री ज़ीरो टू को भी कर सकता है, लेकिन ज़ीरो टू इसलिए नहीं कर सकेगा क्योंकि ज़ीरो टू में वो यूटिलिटी इंस्टॉल नहीं है ना, ये देखें वो उसमें वो इंस्टॉल नहीं है, तो वो कोई मसला नहीं है, कर सकता है लेकिन वो यूटिलिटी इंस्टॉल करेंगे तो वो भी कर लेगा। समझ आई ये चीज? अब ये चीज आपको इंशाल्लाह आगे जाके इसलिए फायदा देगी कि जब हमें आपस में कंटेनर्स को कम्युनिकेट कराना है तो आप लोगों को कोई भी पूछेगा आपको पता है यार नेटवर्क, डायरेक्ट आंसर दें उसको भाई network, Docker network is the way how we can communicate two different containers. उनको कम्युनिकेट करवाना है तो हम उसके लिए एक नेटवर्क क्रिएट करेंगे और उसका पार्ट बना देंगे तो हमारे पास वो कंटेनर आपस में कम्युनिकेट कर लेंगे।